दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टाइड कार्ड के पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर करें और यहाँ पे बहुत सारे टाइड कार्ड का जो आप लोगों को बेनिफिट मिलता है वो कैसे हम ग्रैब करें। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, यानी टाइड कार्ड के पैसे को ही हम अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके दिखाएंगे। और कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि कैसे आप लोग टाइड में क्रेडिट कार्ड से पैसे ऐड कर सकते हो। तो ऐड करने का तरीका तो आप लोगों को पता है, तो टाइड कार्ड से भी बैंक में ट्रांसफर करने का तरीका मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। तो बहुत सारे तरीके यहाँ पे अवेलेबल है, कहीं पे फ्री वाले तरीके सिर्फ आप फास्टैग में यूज कर सकते हो, अदरवाइज आप लोगों को बाकी के जो तरीके हैं वो आप लोगों को आपके आप अपने आप आप लोगों को करना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों चलिए मैं आप लोगों को जो चीजें बताऊंगा आप लोगों को देख लेना है। ओके, वीडियो में पूरा मैं बताने वाला हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा व्हाट्सएप का चैनल दिखाई दे रहा है, इसको ज्वाइन जरूर कर लेना है क्योंकि इसके ऊपर आपके काम की बहुत सारी चीजें मैं शेयर करता रहता हूँ। और उसी के साथ साथ आप देख सकते हो ये रहा अपना टेलीग्राम चैनल, इसके ऊपर भी आप लोगों के काम की बहुत सारी चीजें मैं शेयर करता रहता हूँ। बहुत सारे ऐसे ऑफर्स रहते हैं जिसके लिए हम इंस्टेंट वीडियो नहीं बना सकते, तो उसके रिगार्डिंग आप लोगों को जो भी जानकारी रहती है यहाँ पे दिया जाता है। और उसी के साथ साथ यदि आप लोग कोई भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करने की सोच रहे होगे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाइए उसके थ्रू क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर लीजिए। जो भी रुपए या वीजा मास्टर कार्ड जो भी आप लोगों को रिक्वायर है सारे डिटेल्स में वहां पे दिया हुआ हूं। जैसे आप लोगों को क्रेडिट कार्ड मिल जाता है, आपको मेरी ओर से सात सौ रुपए का कैशबैक यानी पेटीएम कैश दिया जाएगा, वो आप लोगों को ग्रैब कर लेना है। तो क्रेडिट कार्ड भी मिल जाएगा सात सौ रुपए मेरी ओर से, और क्रेडिट कार्ड के welcome benefits भी आप लोगों को देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों चलिए आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने क्रेडिट कार्ड के यानी टाइड कार्ड के पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर करें, और वो भी थोड़ा बहुत चार्जेस लगेगा। ओके, चार्जेस तो अभी टाइड में लग रहा है तो थोड़ा सा चार्जेस लगेगा, लेकिन आपका जो ऑफर्स आप लोगों को टाइड के जरिए मिल रहे हैं उसको कंप्लीट आप कर सकते हो। तो उसके लिए आपको इस वीडियो को देखना है स्टार्ट से लेकर आखिर तक विदाउट स्किप किए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद पवार और आप देख रहे हैं Vinod The Digital Influencer.
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो आप आ चुके हो मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे। यहाँ पे मैं आप लोगों को मोबाइल रिकॉर्डिंग करके दिखा रहा हूँ और आज हम डिस्कस करने वाले अपने Tide Card के जो बैलेंस है उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का तरीका। तो इसके लिए आप लोगों को क्या क्या करना है, ओके, तो मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पे जो चीज़ें आप लोगों को करना है वो मैं बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप लोगों को जो एप्लीकेशन की हमें मदद लेनी है जो है बजाज फिनसर्व। ओके, तो दोस्तों बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन का मदद लेने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ आपके पास इसका फुल केवाईसी अकाउंट होना जरूरी है। ओके, फुल केवाईसी अकाउंट रहेगा तो ही आप लोग इसका बेनिफिट उठा सकते हो। ओके, अदरवाइज आप लोगों को इसका बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। तो इसका फायदा लेने के लिए आप लोगों को फुल केवाईसी अकाउंट होना चाहिए। ओके, तो वीडियो में आप लोगों को यदि आपका फुल केवाईसी नहीं है तो यहीं पे थम जाइए, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के कोई काम का नहीं है। ओके, जिसका फुल केवाईसी है वो आगे कंटिन्यू कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे वॉलेट में आना है, ज़्यादा वीडियो बढ़ाना नहीं करने वाला हूँ, और यहाँ पे आप लोगों को सिंपली ऐड मनी करना है। ओके, जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे ऐड मनी के ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे मैं फाइव थाउजेंड रुपीज़ ऐड करने वाला हूँ। ओके, क्योंकि मैंने कल की वीडियो में पाँच हज़ार ऐड किया था, फाइव थाउजेंड ऐड करूंगा और आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे फाइव थाउजेंड ऐड मनी के लिए कितना चार्जेस लगने वाला है। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों को बताया मुझे टाइड कार्ड का दो, यहाँ पे क्रेडिट कार्ड में सिलेक्ट करूंगा और टाइड कार्ड का मैं डिटेल्स इंटर कर देता हूँ। तो थोड़ा पाउज करके मैं डिटेल्स इंटर कर देता हूँ और आप लोगों के पास दोबारा आ जाता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने मेरे टाइड कार्ड का पूरा डिटेल्स डाल दिया हूँ और यहाँ पे प्रोसीड करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ, बहुत बार आपके ट्रांजैक्शन यहाँ पे फेल होने के चांसेस है, लेकिन आपको लगातार ट्रांजैक्शन करते रहना है। ओके, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है जब आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो। तो अभी मैं वीडियो बनाते हुए यदि मेरा ट्रांजैक्शन सक्सीड नहीं होता है तो आप कंसिडर कर लेना कि इसको सक्सीड करने के लिए मुझे बहुत सारे प्रयास करना पड़ेगा, तो आप लोगों को भी वही करना है। तो मैं यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट के ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई तुझे सौ रुपये का चार्जेस लगेगा, लेकिन दोस्तों आप लोगों को पता है टाइड का जो हमारा पहला माइलस्टोन है वो कंप्लीट करने के लिए हमें दो सौ रुपये का कैशबैक मिलने वाला है। तो वो दो सौ रुपये का कैशबैक लेने के लिए हमें ये सौ रुपये का फ़ी देने की ज़रूरत पड़ जाएगी, तो मैं देना चाहूँगा। ओके, मैं क्योंकि मुझे दो सौ का वहाँ पे अमेजोन पे का गिफ्ट वाउचर देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो पेमेंट इनिशिएट हो चुका है, लेकिन पेमेंट फेल होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे पहले ही बता देना चाहूँगा। ओके, तो मुझे जो ओ टी पी आई है वो मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ, five four eight zero two zero. तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ओटीपी दर्ज कर दिए और मैं सबमिट के ऊपर क्लिक करूंगा। लकीली ट्रांजैक्शन सक्सीड होने में समय लग जाता है, कभी-कभी फेल हो जाता है, इसलिए मैं आप लोगों को बार-बार बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा ट्रांजैक्शन क्या हुआ है, फेल हुआ है क्या? Okay, transaction fail to add money यहाँ पे बताया जा रहा है। ओके, तो आप लोगों को लगातार ये ट्रांजैक्शन करते रहना है। ओके, क्योंकि ट्रांजैक्शन फेल आप लोगों के शायद टाइड में कुछ दिक्कत आती है या बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन हम कर लेते हैं उसकी वजह से हो जाता है, लेकिन आपको लगातार प्रयास करना है, ये ट्रांजैक्शन आपका सक्सेस जरूर होता है। तो दोस्तों मैंने बहुत बार इसको ट्राई किया और तब आप लोगों को मैं पूरा वेरीफाई करने के बाद मैं आप लोगों को ये प्रोसेस बता रहा हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have nice day.